दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के इस दौरान उन्होंने केजरीवाल सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि 50% मोहल्ला क्लीनिक बीमार है, कहीं डॉक्टर नहीं है तो कहीं दवाई नहीं है। मोहल्ला क्लीनिक के अंदर भ्रष्टाचार हुआ है, यहां तक कहा कि यहां पर यौन शोषण की घटनाएं भी हुई हैं। ramesh bidhuri ने भी दिल्ली सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि 10 लाख रोजगार देने की बात करने वाली केजरीवाल सरकार ने 7 साल में सिर्फ 440 लोगों को रोजगार दिया है।
तरह से दिल्ली के सरकार ने मोहल्ला क्लिनिक को बताया कि हमारा वर्ल्ड क्लास मोहल्ला क्लिनिक है। वो world class mohalla clinic third class mohalla clinic के रूप में कैसे बदल गया है, इसकी भी जानकारी हम आपको देंगे, क्योंकि 1000 मोहल्ला क्लिनिक का पहाड़ा पड़ने वाले विधानसभा से लेकर दिल्ली से लेकर पूरे देश के अंदर लोगों को झूठ बताने वाले कि हमने 1000 मोहल्ला क्लिनिक खोलने हैं, खोलने हैं, खोल दिए हैं। एक बार नहीं, बार बार बताया, 1000 मोहल्ला क्लिनिक खोलेंगे, 1000 मोहल्ला क्लिनिक खोल देंगे। कई बार उन्होंने इस बात की, इस इबारत को कई बार दोहराया, लेकिन हकीकत इससे परे है। पहली हकीकत है कि 1000 मोहल्ला क्लिनिक में मात्र 200 मोहल्ला क्लिनिक ही खोल पाए हैं, मात्र 200 मोहल्ला क्लिनिक, उसमें भी 50% मोहल्ला क्लिनिक बीमार है, कहीं गंदगी है, कहीं खुलते नहीं है, कहीं डॉक्टर नहीं है, कहीं दवाई नहीं है।
श्री सत्येंद्र जैन ने पिछले सात सालों में तिहत्तर बार झूठ बोला है कि हम दिल्ली के लोगों को 24 घंटे क्लीन वाटर उपलब्ध कराएंगे। आज दिल्ली के अंदर दिल्ली की सरकार की रिपोर्ट के मुताबिक तिरसठ परसेंट आबादी ऐसी है जहां पाइपलाइन से पानी उपलब्ध दिल्ली जल बोर्ड नहीं करवा पा रहा है। अरविंद केजरीवाल जब मुख्यमंत्री बने, दिल्ली के पास साढ़े आठ सौ एमजीडी पानी था और आज केवल नौ सौ एमजीडी पानी है और दिल्ली को आवश्यकता है तेरह सौ एमजीडी पानी की। अरविंद केजरीवाल दिल्ली के जब मुख्यमंत्री बने, दिल्ली जल बोर्ड पांच सौ करोड़ रुपए मुनाफे में था। ये अरविंद केजरीवाल का स्टेटमेंट है।
आज दिल्ली जल बोर्ड साठ हजार करोड़ रुपया के बोझ में दबा हुआ है और हर साल दो हजार करोड़ रुपए का घाटा जल बोर्ड को झेलना पड़ रहा है।
पूरे देश में बेरोजगारी औसतन लोगों की संख्या 7.9 है, पूरे देश में 7.9 और दिल्ली में 8.9 है। ये अंतर है केजरीवाल के 15 लाख लोगों को, 10 लाख लोगों को रोजगार देने का। केजरीवाल साहब ने कहा था कि मैं लोगों को रोजगार दूंगा, लेकिन जो टीचर्स, लगभग 15,000 टीचर्स जिनकी रिक्तियां हैं, उनको इन्होंने, इसने केजरीवाल साहब ने अधिसूचित तक नहीं किया। स्कूल में टीचर है नहीं, लेकिन जो गेस्ट टीचर बेचारे रहते हैं, वो गेस्ट टीचर कहते हैं आपने तो कहा था मैं सबको परमानेंट करूंगा, हमें परमानेंट कर दो। उन गेस्ट टीचरों को भी परमानेंट करने का ये विरोध कर रहे हैं और एक तरफ कहते हैं मैं 10 लाख लोगों को रोजगार दूंगा।
दिल्ली में एक रिवर है, हम सब उसको माँ यमुना के नाम से नहीं जानते, हम सब उसको एक गंदे नाले के नाम से जानते हैं। गंदा नाला कैसे हुआ कि हजारों करोड़ रुपया उसके नाम पर बजट का प्रावधान तो पास किया जाता है, मगर खर्च नहीं होता। दिखाया जाता है खर्च हो गया, क्योंकि पानी को साफ करने में कैसे पता लगेगा कि कितना करोड़ रुपए कहां खर्च हो गया। 2015 में भी दिल्ली के मुख्यमंत्री कहते थे मैं डुबकी लगाऊंगा, मैं यमुना में डुबकी लगाऊंगा। वो इस बात को बोलते हुए शर्म नहीं करते कि मां यमुना गंदी है। मां तो नहीं बोलते, यमुना बोलते। यमुना मैली है ना, सब बोलते हैं हाँ मैली है। यमुना गंदी है ना, सब बोलते हैं हाँ गंदी है। अगली बार ले जाऊंगा डुबकी लगाने, अगले चुनाव से पहले चलेंगे, पूरा गांव चलेगा, डुबकी लगाऊंगा मैं भी तुम्हारे साथ। तो नहीं लगाई। 2020 में फिर उन्होंने कहा मां यमुना गंदी है ना, हाँ गंदी है, मैं भी डुबकी लगाऊंगा। मगर वहां डुबकी कौन लगा रहा था? अरविंद केजरीवाल नहीं लगा रहा था। छठी मैया के दिन जो हमारे दिल्ली में पूर्वांचल बहनें मां रहती हैं, उन्होंने गंदे केमिकल के पानी में वहां पर डुबकी लगाई और जिसका दृश्य पूरे देश ने और विश्व ने देखा। ये बात तय है कि अरविंद केजरीवाल कभी डुबकी नहीं लगाएगा मां यमुना में, क्योंकि वो साफ नहीं कर सकता। 2025 में भी चुनाव में वो यही कहेगा मैं 2030 से पहले डुबकी लगाऊंगा।
दिल्ली के स्कूलों में बच्चों के लिए डीटीसी से बसें दी जाती थी और आज अचानक दिल्ली के सभी स्कूलों से डीटीसी की बसें विड्रॉ कर ली गई हैं और वो छोटे-छोटे बच्चे 4 साल के, 5 साल के, 6 साल के जो सुरक्षित इन बसों में ट्रैवल करते थे, स्पेशल बसें जो दी गई थी डीटीसी की तरफ से, अब वो बच्चे उनके किस्मत पर छोड़ दिए गए हैं, उनके अभिभावकों के ऊपर छोड़ दिए गए हैं कि वो कैसे भी उसको ट्रैवल करवाएं, रिस्क लें, बच्चा स्कूल पहुंचे नहीं पहुंचे वो पेरेंट्स जाने। तो कुल मिलाकर के डीटीसी की बसें पिछले सब बस ऐड नहीं हुई, जो बसें थी वो सब ओवरेज हो गई, 2200 करोड़ डीटीसी घाटे में चली गई।
उन्नीस सौ चौरासी के बाद अगर दिल्ली में कोई रॉयट्स हुए, कत्लेआम हुआ, तो वह अरविंद केजरीवाल के रहते सीमापुरी में हुआ। और पिछले दिनों में सिल, सिल, सलीमपुर, क्या है, सीलमपुर, सॉरी मैं माफी चाहता हूं, ऐसे तो ऐसे नाम हटा देने चाहिए, पता नहीं अभी तक क्यों है, सीलमपुर में हुआ। और अभी आपने देखा जहांगीरपुरी में हुआ, जैसे नाम वैसे काम, अभी जहांगीरपुरी में हुआ और अब पटियाला में हुआ। कौन करवा रहा है? अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी की सरकार। मैं देश के लोगों को यह आग्रह करना चाहता हूं, ये इतना खतरनाक आदमी है, राय सत्ता करने के लिए कितने भी बेगुनाह लोगों का खून बहा सकता है। इस शातिर और बेईमान आदमी से हम सबको सचेत होने की जरूरत है।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।